प्रिये विद्यार्थियों मैं आपके लिए यहां लेकर आया हूँ वर्ष 2022 की उच माधिमिक प्रिक्षा में अधितम अंक हासिल करने वाले यानि असी के पेपर में असी पूरे अंक लाने वाले प्रिक्षार्थी की उत्रपुस्तिका आप देख सकते हैं अंग्रेजी 2022 की पिछली साल पिछली वर्ष जो एक्जाम हुई थी और यहां पर आप देख पाएंगे कि उस प्रिक्षार्थी की उत्रपुस्तिका है और उन्होंने इस एक्जाम के अंदर असी टोटल जो है असी में से असी पूरे अंक जो है वो अर्जित किये हैं इसी के साथ साथ हम साइड बाइ साइड वर्ष 2022 का पेपर भी लिए चलते हैं कि उन्होंने किस प्रकार से जो है उस पेपर को शोल किया था ताकि हम भी उसे देख करके अधिक से अधिक अंक जो है वो प्राप्त कर सकें जैसे कि आप यहां देख रहे हैं दो घंटे 45 मिनिट का ही समय है क्योंक इसको धान में रखते हुया आगे चलें हम साथ-साथ पेपर को देखते हुए चलेंगे और साथ-साथ इन्होंने उत्तर किये हैं उन्हों के उनको भी हम देखते हुए चलेंगे तो पहला check . à इस एक्षन के अंदर उन्होंने जो है naprawdę वस्तुनिस्थ प्रस्थ धुशन जो है यहाँ पर यहां पर पर अंशुन के पूर यहां पर दे रखी है आप देख पारे हैं उन्होंने एक आंश्वर का सिर्फ correct option लिखा है फिर उन्हें ने gap दिया है यहां answer किया है फिर gap दिया है फिर यहां gap दिया है खास बात आप देख पा रहे हैं यहां लिखावा परिक्षक द्वारा प्रदत अंग यानि ये ये कोलम हमारे लिए नहीं होता है ये कोलम जो है कोपी जाच करने वाले पृक्षक के लिए होता है और हमें प्रश्णों की संख्या यहां इस कोलम की अंदर लिख नी होती है आगे चलते हैं में तो टोटल 12 वस्तुनेश्च परुशन के आप दाप पा रहे होंगे यहां पर वस्तुनेश्च प्रशनों के अथ्रों हो ने कम्कृट कर लिये थे। इसके बाद पिछ दूसरा पर था औप वो था combined sentence, जो है sentence को जो है combined करना था, एक को who से जोड़ना था, दूसरे को who से जोड़ना था, तो अब यह इनका answer हम देखते हैं, इन्होंने किस प्रकार से किया था उसे, देखिए, इनका answer है, he who has seen but bangles was born in cast, तो यहां पर आप question देख पारें कि इन्होंने who से जोड़ा है, औ और दूसरा जो question था, वो who से जोड़ा है, तो उन्होंने वही gap छोड़ते हुए, और continuous questions को attempt किया है, तीसरा person board के दुवारा जो पूचा गया था, उसके अंदर multiple प्रकार के question पूचे गये थे, पहला as soon as, as or because, तीनों में से एक यहां पर पूचा गया था, तो उन्होंने correct answer as पूचे गया था, फिर enough to, so, so that का पूचा गया था, फिर यहां पर fragile work पूचे गयी थी, fragile work पूचे गयी थी, यहां पर prepositions पूचे गये थे, उन्होंने continuously gap देते हुए, यहां पर पूचनों के उतर दिये हैं, आगे देखते हैं हम, यहां पर यह जो पैसेज दिया गया था, यहां पर यह पैसेज दिया गया है, section B start होता है, और यहां पर उन्होंने पैसेज के जो है, वो answer दिने शुरू के हैं, तो हम पैसेज के question देखते हैं, यह देखें, यहां पर इस पैसेज के अंदर, total जो है, उच है, 5% दिये गये हैं, तो हम देखते हैं के उत्तर करने का त प्र फिट्व जो है जो की वर्ड पूछे गए थे उन वर्ड के उत्टर भी है जैसे यहां पर लिखाओ है है प्लूम यानि खिलना होता है ब्लूम का आथ होता है खिलन और दोसरा फॉज यानि होता है दुश्वन या सत्रूद तो इहां पर ब्लू में ने खिलना तो यह फलरिश और दूसरा जो है फोज इसका अपोजिट इन्हों ने पूछा था हाँ इसका अपोजिट पूछा था तो फोज का उल्टा हो गया अब फ्रेंड्स हो गया यहां पर कंटिनूसली काम करते हुए फिफ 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 पिश के जो कुशन से उनके इस प्रकार से जो है वो आंसर किये है इसके कुशन हम देख लेते हैं इसमें भी पाँंस प्रसन थे और इन्होंने भी जो है इस प्रकार से टोटल 5 प्रशन का आंसर दे दिया है अगले जो हमारे प्रशन है वो प्रशन जो थे पाठे पुस्तक से प्रशन थे कि modern world का क्या मतलब है यह हमारे विस्तस के पहले पाठ थर्ड लेवल से पुछा गया था तो वहाँ इन्होंने लिखा है meant by the modern world is that modern world is full of depression, fear and इसे अगले वाला जो क्यूशन था वह अगले वाला क्यूशन जो है वो Tiger King लेशन से पूछा गया था तो इन्होंने short and sweet answer यहां पर लिखा है क्योंकि हमारा जो क्यूशन था वो केवल मातर 20 सब्दों के अंदर आंसर करना था तो इन्होंने जो हैं थोड़ा सा कम ज्यादा कर रखा लेकिन ओके था इतना चलता है आप देख सकते हैं क्योंकि हमें वर्ड को काउंट को गेंड के नहीं चलना जैसे तो इस तहीं कैसे है कि यह 28 वर्ड हो गए तो यह 20 से 30 के अंदर हो जाना चाहिए 15 से 30 के अंदर हो जाना चाहिए इससे उपर का लिमिट पर नहीं जाना चाहिए वैसे बोर्ड ने 20 वर्ड की लिमिट दे रखी है इसके आगे वाला जो क्यूशन था वो टाइगर किंग के टाइटल को जिस्टाइफाई कीजिए इसके बारे में था वह हमने देख लिया आठ वा क्यूशन जा था वो सदाओ के पिता जी की मुखे समश्या के थी तो इन्होंने सीधा सीधा सा लिख दिया है कि सदाओ की विल्कुल शोट लिखा है इसके बाद वाट वाट वाज दा मेनिंग ओफ थर्ड वेल यहां तो तीसरी घंटी वजी थी उस तीसरी घंटी का क्या मतलब था तो यहां पर आप देख सकते हैं कि तीसरी घंटी का मतलब था इस टीटिटिंग स्टार्ट कर देना बस शोट आं गलत साबित कर दिया जाए फिर क्यूसन जो है वो हमारी फ्लेमिंगों से पूछा गये हैं तो आप देखे इने फ्लेमिंगों से प्रसंद पूछा गया है 11 वां कि डूबने वाले अनुबंभों को किस परकार से प्रभावित किया तो वैसे यहां पर देख यह inhale to पर जो है इसका 30 से 40 सब्दों के अंदर जो है वो कर दिया है अगला क्यूशन था वाइड डिट पैडलर साइम हिंसेल एजए कैप्टन वॉन स्टैनले तो उसने जो है कैप्टन की रूप में साइन क्यों किये थे तो आप नीचे देख पा रहे हैं इन्होंने क्यूशन नंब है तो हम भी चल लों फिर है किसन नंबर 13 कि मा की जो है वाइड़ स्माइल सिग्निफाइड इन दे पोईम इस माइड़ 66 में जो है स्माइल का क्या मतलब है तो इन्हों लिखा है स्माइल सिग्निफाइड है थे हैपी फेश ओप चिल्ट्रें फूस रूनिंग इस नंबर 14 है थीम जो पूछी गई है तो इस थीम के बारे में इनके वीडियो जो है हमने हमारे उस शोट वीडियो के अंदर अभी आपको डाले थे आप देख सकते हैं वाजा करके कि इस पोईम की जो है एलिवेंटरी स्कूल क्लास्रोम इंसलम की थीम इन्होंने पूछी है तो अन्होंने यह थीम लिख दी है फिर आगे देखें किसे नंबर 15 जो है वह केपिंग क्वाइट से पूछा गया है कि वाइट ड़स काउंटिंग अप ट्वेल्व एंड केपिंग स्टिल है अचीव हम क्या इससे हासल करेंगे यह पूछा गया है तो उन्होंने कवीता सब्सक्राइब करता है तो उसकी उसे मार दिया जाएगा और उसकी सारी संपती है वह जो है हडप कर ली जाएगी यह इन्होंने साफ साफ शोर्ट आंचर जो है वो लिखा है इसके बाद जो है वो अगला क्यूशन है यह जो पंकती ली गई है वो नगाए तो इन्होंने लिखा है अच्छे काम करने होंगे तभी एक वेक्ती जो है वो शुंदर वेक्ती कहलाएगा वेरी गूशन अनों बहुत है अच्छान्स और यहाँ पर लिखा है और क्यूसर नंबर नाइंटिंग को देख लीजिए इट इस करम इस डेस्टिनी फू सैट दिस एंड वाई एक फिरोजबाद में रहने वाले बेंगल मेकर से वाले के एपसोट से लिया गया है उसमें कहा यह उसका करम है इसके भग्य है यह वाकि किस ने कहा था और क्यों क परेंगा था तो आप देख सकते हैं कि यह जो है मुकेस की दादी ने कहा था क्योंकि मुकेस का फादर जो अपने घर को भी नया नी कर सका यए उनके पास इतने भी पैशा नहीं है कि उपने जीवन के इस तरप सुधार सके तो भग यह ही है कि गरीबी में पैदा हूई है और करीबी में ही मर जाएं कि उसे नंबर 20 को देखिए हाव डिट डगलस ओर कम की स्फिर ऑफ वाटर यह बोड़ा ही इंपोर्टेंट प्रसुन था जो पूछा गया था उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इसको आंसर किया है कि डगलस ने पानी के डर पर केस्प्रकार से पाया है अगला क्यूशन आप देखें 21 रेट रेट रेप से लिया गया है वाट वाइस दा आइडिया ऑफ पैडलर अबाउट वर्ड विंग रेट रेट कि यह दुनिया जो है एक चुहेदानी है इस चुहेदानी के बारे में उन्होंने का क्या आइडिया था तो उसमें क पार्ट में विक्टिम यानि पिडित कौन है और क्यों है तो बामा जो है इस पार्ट के अंदर इस यहां पर इस गटना के अंदर पिडित है बामा यहां पर पिडित है क्योंकि वह एक निम्न वर्ग से जो है रेलेट करती है और वहां पर उनसे डिस्क्रिनेशन यानि जो ह बेदभाव किया जाता है इन्होंने बिल्कुल अच्छे से इसको आंसर किया है आप अब देखिए आप लोग जो हैं यह क्यूसन जो आता है हमारा इससे बहुत ज़्यादा घबराते हैं कि नौटिस आ गया या फिर इन्विटेशन का रिपलाई आ गया या फिर एक लेटर को प्लाई अपने को करना पड़ गया है तो वो चीजें आप लेटर लिखना इन सब में घबराते हैं तो देखिए इन्होंने क्या किया है इन्होंने यह अतवा वाला क्यूस्टन किया है यू आर आरचि आरचित सिक्रेटरी इंट्रेक्ट कलब बैंगलूरू आप जो हैं इं क्रेटरी का पद्ध है यह सबसे नीचे आने वाला है आपका नाम सबसे नीचे आने वाला है तो क्या का है इनों ने सबसे सिधा तरीका यही है कि capital letter में capital letter में बीचों बीच पेज के बीचों बीच आप इसको इस तरीके से फिट कीजिए कि पेज के बीचों बीच आए बद्धा नहीं लगे कई बार capital letter लिखते समय अपने ऐसे करते हैं कि पूरा जो है उपर तक लाइन को टच करा देते हैं जो कि देखने के अंदर बहुत ही अगली दिखता है आप ऐसा नहीं करें तो यहां पर यह संस्ता का नाम आएगा तो स्कूल का नाम आ जागए यहां पर फिर हम लाइन चोड़ते हो यहां पर जो है लेफ्ट साइड में हमारी जो है वो डेट आ जा रहा है या फिर किसी एजुकेशनल ट्यूर है या फिर कुछ भी है कोई भी सुचना जो है उसका विशय जो है हम यहां लिखेंगे यह वी कैपिटल लेटर में होगा विद्यारे समंदित होता तो हम लिख देते आल दैस्टुडेंट्स लेकिए सीधा साथ एक ही रूल ह बिल्कुल सेम तुसेम बस क्लब मेंबर के जगे हमें लिखना था आल दैस्टुडेंट्स आम इंफॉर्म दैट की वर्ल दैबिटीज दे इस और नेक्स्टुजडे ओन त्वेल अप्रिल और यू आल तो वाउन दैस्टुडेंट्स देट अवेर अमंग पीपल बाव पी कहेंगे कि हमारे स्कूल के अंदर जो है आल स्कूल एट एजुकेशनल टूर इस गोई टो और आवर इस प्रइट करना चाहते हैं वो आ जाएं तो लास्ट में हमारा नाम आएगा और उसका जो पद है वो पोस्ट है यह आजाएगा बिलकुल सहल है आप सीदा सा एक नो आप याद कर लीजिए बस आल दा स्ट्रेंट्स आर इंफॉर्म्ट आट आवर स्कूल इस गोईंग तो और गनाइज या गोईंग तो सेलेब्रेट अन्वल फंक्शन उसमें यह प्रोग्राम होने वाले हैं आप इसके लिए पार्टिपेट कर सकते हैं इसके लिए अलग व लेटर लिखा इनोंने विद अस्ट्रेंट्स जो है वो सबसे ज्यादा जो घवराते हैं वो घवराते हैं कि किस प्रकार से लेटर लिखूं और लेटर जो हैं जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ पर जो लेटर आएंगे वो एक तो सिकायत का पत्र आएगा किसी कलेक् किया दूसरा एक जोब के लिए याद किया तीसरा लेटर जो है वो इनक्वाइरी यानि पूछताच के लिए आता है कि हम जो है कि उसी व्यवसाय करते हैं उस व्यवसाय के बारे में जो है फिर अगला जो है आप अगर कोई चीज आपने कहीं से खरीदी है और उसको आप प्रकाशित हो तो प्रसंद को देखिए यू आर सिद्ध शिद्धी और गोवर्मेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल जोद्पूर एको कलब ओफ और स्कूल इस गोएंग तो प्लांट 300 प्लांट्स इन यूर स्कूल एरिया विधा है इन्होंने यहां पर यह किसन अटेंप्ट अब मैंने यहीं किया है इन्होंने आगे कहीरी किया होगा तो इससे पहले हम इनका जो है वह नीचे गेंटेंर देख लेते हैं क्या है वह 25 नमर के उसने किया है देखिए मैंने आपसे कहा था कि एक तो जॉब अप्लिकेशन आये हुआ है कि जॉब अप्लिकेशन आये हुआ है तो जॉब के लिए अप्लिकेशन आता है और दूसरा जो था यहां पर आता है इसके बारे में आए है तो देखिए मैं आपको सरल तरीका बताते तहा हूं कि सबसे पहले हमें हमारा एड्रस लिखना है हमारा एड्रस तो इसमें यहां पर इनुग नहीं दिया है नगीना बाग चितोर्डगर देखिए house number आपने हमारी तरफ से दे दिया नगीना बाग हो गया चित्तोडगड हो गया हमने जगह छोड़ी और हमारी exam क्योंकि 22 March को है तो हमने लिख दिया 22 March इसके आगे हम जो है चलते हैं तो जैसा कि हमने देख लिया कि सबसे पहले हमने हमारा address लिखा था और address लिखने के बाद हमने यहां पर date mention करी है अब हमारा असली लेटर यहां से शुरू होता है तीन लाइन हम लिख चुके हैं कि किसको लिखना है तो अकपार का जो संपादक होता है उसे editor कहते हैं तो the editor कई बार हम से चालाकी की जाती है यहां पर लिखा वाता है local newspaper तो local newspaper का कोई मतलब वो समाचार पत्र का नाम नहीं है हमें हमारी तरफ से नाम लिखता है तो आप एक किसी पी समाचार पत्र का नाम यात रखें दा हिंदू और जायर सी बात है वो चित्तवडगड का है और यहां पर छोड़ दीजिये से आगे चलिए subject लिखिए तो subject हमारे यहां पर देखिए action 4 या तो वहां पर ing form लगावाता है to लगावाता है for लगावाता है तो देखिए सिधा सिधा इन्होंने यहां से आप देखिए कुछ भी याद नहीं कर रहे हैं आप यहां से हमाने subject उठाया और subject में ले जाकर के हमने subject मुरूद दिया यह बिल्कुल आपको याद कर लेना यह line throw the column of your esteem news पे अपर I would like to draw attention of यहां तक जब भी आप किसी भी समाचार पत्र के लिए later लिखेंगे exam में अगर समाचार पत्र के लिए later आता है तो आपको यहां तक लिखना है यह confirm है इसका मतलब है कि आपके अगभार के column के माध्यम से मैं ध्यान आकरशित करना चाहता हूँ अब किसी का भी ध्यान आकरशित जिसका करना चाहते है तो इसके माध्यम से देखिए आप किसका ध्यान आकरशित करना चाहते है जनरल मैनेजर का यहां पर हमने क्या लिख दिया जनरल मैनेजर किसकी तरफ तो यही है towards यही जो subject था वो यह आपसे लिखना है towards the poor maintenance of the state transport buses हमने यहां तक कुछ याद नहीं किया था बस सीधा लेटर से हमने लिखा रहा है इन्होंने थोड़ा सा अपनी तरफ से आगे जोड़ा है the condition of buses is too poor to travel for the people people fears to get in bus the condition of bus can cause to big accident which we all don't want to see provide the better buses for people तो इन्होंने इस प्रकार से एक्स्ट्रा लिखा है बाकि अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप इतना लिखें पूरा आंसर सही नहीं होगा लेकिन आपका गलत नहीं माना जाएगा आपको उसमें marks दिये जाएंगे अच्छे नंबर आपके आ सकते हैं उसके अंदर फिर आप उनसे request कर रहे हैं please publish my letter in your newspaper की आप मेरा जो है वो लेटर newspaper में छाप देजिए so that needy action can be taken आउशक कारवाई वो की जा सके thanking you, you are sincerely अंजली तेकि ये line ये line ये line ये line तीन ऊपर थी फिर ये अकबार वाले को आप समाचार पत्र वाले को लिख रहे हैं तो ये तो आपको लिखना है लिखना है और यहां तक का यहां तक का हमने कुछ भी याद नहीं किया है आप इसको लिख करके डायरेक्ट ये करते हैं तो भी इसमें एक दो नंबर काटा जाएगा बाकी नंबर आपको पूरे के पूरे दे दी जाएगे ता आप प्रशन से भी पत्तर बना सकते हैं मेरा ये कहने का हां अंतिम जो इन्होंने प्रशन किया है ओं अंतिम पूरे इन्होंने क्या है translation का इन्नों नहीं यह किया है रिपोर्ट नहीं लिखिये रिप्ट लि alguma ज़ने के वजह इन्होंने यहां translation किया है इसको बिल्कुल अनुवाद कर दिया है, अनुवाद करने का तरीका यही है, कि आप एक-एक शब्द को देखें कि उसका अर्थ क्या है, एक-एक सब्द को देखें, ऐसा हो सकता है, किसी spelling का आपको अर्थ नहीं आए, तो एक बार उससे अगले वाली और उससे पहले वाली मि पढ़ेंगे, तो आप लिखने में समर्थ रहेंगे, जैसे, if your body is in perfect health, if यदि your body, आपका सरीर perfect health, अच्छे स्वास्थे में है, you enjoy life, आप जीवन का आनंद लेते हैं, अगर आपका सरीर सही स्वास्थे में है, तो आप जिन्दगी का आनंद उठा सकते हैं, तो यह ले सकते ह हैं, या लेते हैं, सकने हैं, इसनों एक्स्ट्रा जोड़ते हैं, लेकिन फिर भी अच्छा है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, कि हम जो हैं, अपने मस्तिस का यूज करते हुए, पूरे अंक पराप्त कर सकते हैं, इसके लिए हमें घबराने की जुरुत नहीं, माध्यम से जो है, वो पूराप्त पूरा बना सकते हैं, थैंक यू वेरी मुर्ट